अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel iT Info. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है ये वाउचर सिस्टम Hotspot के हवाले से है। हम आज की वीडियो में Hotspot को कॉन्फ़िगर करेंगे। बहुत से हमारे दोस्त Hotspot को कॉन्फ़िगर करना जानते होंगे, आ, लेकिन जिन दोस्तों को Hotspot कॉन्फ़िगर कर, नहीं करना आता उनके लिए ये वीडियो मुफीद होगी। इसके अलावा हम इसमें वाउचर जनरेट किस तरह से कर रहे होंगे इस चीज़ को हम कवर करेंगे। थर्टी डेज़ के बाद अगर हम कोई भी प्रोफाइल बनाते हैं और हम ये चाहते हैं कि थर्टी डेज़ के बाद जो यूज़र है वो ऑटो डिलीट हो जाए, हमें मैनुअली डिलीट नहीं करना पड़े। रेडियस का जो फीचर है ये हम अगर विनबॉक्स में करना चाह रहे हैं तो हम यहीं पर ही कवर करेंगे वीडियो में। और QR Code किस तरह से जनरेट करते हैं कि हमें मैनुअली पेज ओपन नहीं करना पड़े, यूज़र ने पासवर्ड मैनुअली नहीं पुट करना पड़े, हम जस्ट QR Code scan करें और हमारा Hotspot का जो यूज़र है वो लॉगिन हो जाए। ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे आज की इस वीडियो में। स्क्रीन के ऊपर आपको MikroTik मेरा ओपन नजर आ रहा है। ये हैक्स एस मॉडल है, इसमें फाइव हमारे पास पोर्ट्स होती हैं। एक पोर्ट जो ईथर वन है ये एज ए वैन हम कॉन्फ़िगर करेंगे और इसमें ईथर फाइव जो है ये एज ए लैन हम कॉन्फ़िगर करेंगे। तो सबसे पहले हम वैन कॉन्फ़िगर करेंगे। आ, मैं यहाँ पे आ, सबसे पहले जो है वो डीएनएस कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ। गूगल के डीएनएस मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। आप अपने सिनेरियो के हिसाब से, अपने आईएसपी के हिसाब से यहाँ पे डीएनएस यूज कर सकते हैं। गूगल के डीएनएस भी यूज किए जा सकते हैं। मेरे पास DHCP क्लाइंट की सर्विसेज यहाँ पे ऑन है, तो ईथर वन मैं एज ए DHCP क्लाइंट यहाँ पे ऐड कर लूंगा। डीएनएस मैंने खत्म कर दिए हैं कि जो यहाँ से डीएनएस आए वो यूज ना हो। ऐड डिफॉल्ट राउट यस, ताकि डिफॉल्ट राउट जो है वो ऑटो ऐड हो जाए, मुझे खुद से ऐड नहीं करना पड़े। यहाँ पे वैन जो है ये हमारी कॉन्फ़िगर हो चुकी है। हम यहाँ पे मास्कुरेट कर देते हैं, सोर्स नेट और मास्कुरेट, ताकि इंटरनेट जो वो हमारी लैन के ऊपर एक्सेस हो सके। पिंग करके चेक कर लेते हैं। गूगल का पिंग जो है वो हमें यहाँ पे मिल गया है। लैन कॉन्फ़िगर करते हैं, उसके लिए हम एक ब्रिज बना लेते हैं। जिस जिस पोर्ट को हमने ऐड करना होगा हम इसी ब्रिज के अंदर इसको ऐड कर लेंगे। पोर्ट्स हम बाद में ऐड कर लेंगे। एड्रेसेस one nine two dot one dot one dot one slash two four.
टू से लेके टू फाइव फोर तक जो I Ps हैं ये मेरी पूल लिस्ट में आ जाएंगे, ये यूजेबल I P होंगे मेरे लिए। DHCP server configure कर लेते हैं। I P DHCP server पे क्लिक करने के बाद हमारे पास DHCP setup है, इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम अपनी पोर्ट कॉन्फ़िगर, पोर्ट सेलेक्ट करेंगे, ब्रिज लैन मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद हम जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे और DHCP जो सर्वर है ये कॉन्फ़िगर हो जाएगा। यहाँ पे मज़ीद हम कोई भी चेंजेस इसमें नहीं करेंगे। आईपी Hotspot और Hotspot में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास Hotspot सेटअप है, इस पे हम क्लिक कर लेते हैं। इंटरफेस हमारे पास ब्रिज लैन है, नेक्स्ट करेंगे, अगेन नेक्स्ट करेंगे, अगेन नेक्स्ट, डीएनएस आ गए। डीएनएस नेम जो है मैं यहाँ पे लॉगिन डॉट मी रख रहा हूँ और यहाँ पे एडमिन का पासवर्ड मैं एडमिन ही सेट कर लेता हूँ, बाद में हम चेंज कर सकते हैं इसे। एड्रेस पर मैक मुझे वन चाहिए और सर्वर प्रोफाइल्स पे हम क्लिक करेंगे, लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अगर हम QR Code को स्कैन करके लॉगिन करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे चेक लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैक कुकीज़ हम जो है ये इनेबल कर लेंगे, अप्लाई, और हम इसे ओके कर देते हैं। यहाँ पे अब हम एक प्रोफाइल बनाएंगे। अभी एक यूज़र भी हम यहाँ पे बना लेते हैं, यूज़र डबल वन डबल टू, और उसका पासवर्ड भी डबल वन डबल टू है। पहले हम प्रोफाइल बनाते हैं टेन एम बी, ये हम बना रहे हैं थर्टी डेज के लिए। स्पीड में रखना चाह रहा हूँ ten M B upload, ten M B download, ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अप्लाई, ओके, इसी को हम कॉपी कर लेते हैं। एक प्रोफाइल हम बनाएंगे टेन वन आवर के लिए, एक घंटे के लिए। स्पीड लिमिट में टेन एम बी ही रहने दूंगा। अप्लाई कर लेते हैं, एक और कॉपी करते हैं, एक प्रोफाइल बनाएंगे टू मिनट्स के लिए और इसे भी हम ओके कर लेते हैं। यहाँ पे हमने तीन प्रोफाइल्स बना ली हैं। एक यूज़र हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे double one double two double one double two testing के लिए टू मिनट्स का जो यूज़र है इसी को मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो या मुझे इसे कट करके वेट नहीं करना पड़े। टू मिनट्स के अंदर जो है जो हमारा यूज़र लॉगिन होगा वो हम देख लें, साथ ही वो यूज़र भी डिलीट हो जाएगा और हमारे पास एक्टिव में से भी जो यूज़र है वो रिमूव हो जाएगा।
प्रोफाइल में वन आवर की जो प्रोफाइल बनाई थी इसे हम ओपन कर लेते हैं। सबसे ऊपर देखें जनरल के साथ क्यू है और इसके साथ scripts है। स्क्रिप्ट पे आ जाते हैं। ये एक प्री डिजाइन स्क्रिप्ट है। यहाँ पे आपने जो चेंजेस करनी है वो सिर्फ इतना सा सेक्शन है इंटरवल का। ये स्क्रिप्ट एक घंटे के लिए है तो मैंने यहाँ पे 24 आवर का टाइम दिया हुआ है। 24 आवर के बाद जो है ये स्क्रिप्ट यूजर को ऑटो डिलीट कर देगी। ये यूजर को शेड्यूलर में एक शेड्यूलर भी एक जनरेट करेगा, वहां से भी रिमूव कर देगा और Hotspot के एक्टिव में से भी जो यूजर होगा ये उसको भी डिलीट कर देगा और Hotspot का जो यूजर है ये उसको भी रिमूव कर देगा, ताकि जो यूजर है वो दोबारा एक्टिव ना हो सके। स्पेसिफिक टाइम के बाद यूजर जो है वो ऑटो डिलीट हो जाएगा। मैं ये स्क्रिप्ट कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, अप्लाई ओके। इसके बाद नीचे एक स्क्रिप्ट दो मिनट के लिए भी मैंने तैयार की हुई है, इसे भी मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसे अप्लाई ओके यहाँ पे कर देते हैं। एक स्क्रिप्ट जो है वो हम अभी और तैयार कर लेते हैं फॉर थर्टी मिनट्स। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। थर्टी डेज के लिए हमारे पास ये जो हमारे पास पहले दो दो जीरो हैं ये सेकंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये मिनट्स को, ये घंटों को, और डेज के लिए हम यहाँ पे थर्टी डी डेज के लिए डी को यहाँ पे हम लिख देंगे। ये तीन घंटे का इंटरवल हम रख लेते हैं यहाँ पे। तीन घंटे के बाद ये इसे चेक करता रहे यूजर एक्सपायर तो नहीं हो गया। और इसके बाद हम इसको कॉपी करते हैं स्क्रिप्ट, इस स्क्रिप्ट को यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देते हैं, अप्लाई और ओके कर देते हैं। पोर्ट्स की बात करें तो ईथर फाइव और मेरा लैपटॉप इसके साथ ईथर टू के साथ कनेक्ट है और पोर्ट फाइव के साथ मैंने एक राउटर कनेक्ट किया हुआ है। मैं मोबाइल पे भी अभी QR Code से लॉगिन करके तो इसे टेस्ट करूंगा। यूजर पे आ जाते हैं, एक और यूजर यहाँ पे जनरेट कर लेते हैं। User profile two minutes, apply okay. Two minute को ही अभी हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे। मैं अपने लैपटॉप का जो वाईफाई है इसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे हम चेक करेंगे मुझे आईपी मिल गया है, नहीं मिला। यहाँ पे मैं एक दफ़ा इसे डिसेबल करके दोबारा इनेबल करता हूँ।
ताकि मुझे न्यू आईपी जो है MikroTik की तरफ से सिस्टम को मिल जाए। आईपी मिला है, साथ ही जो Hotspot का पेज है वो ऑटो ऑन हो गया है। मैंने एक यूज़र बनाया था, यूज़र नेम इन्फो, पासवर्ड भी मैंने उसका इन्फो रखा था। मैं यहाँ पे इसे कनेक्ट के बटन के ऊपर कनेक्ट कर लेता हूँ। MikroTik के ऊपर हम देखेंगे एक्टिव में यूज़र आ चुका है। अब टाइम की बात करें तो यहाँ पे एक मिनट और ये दो मिनट हो चुके हैं। शेड्यूलर से जो हमारी स्क्रिप्ट थी वो डिलीट ऑटो हो गई है। एक्टिव में से भी यूज़र डिलीट हो गया है और यूज़र लिस्ट में से भी यूज़र डिलीट हो गया है। अब मैं मोबाइल से कनेक्ट करूंगा और साथ विंडो पे आप देख सकेंगे कि यहाँ पे मोबाइल पे किस तरह से हम इसे कनेक्ट करेंगे QR Code को स्कैन करके। QR Code जनरेट करने के लिए मेरे पास यूज़र है डबल वन डबल टू, पासवर्ड है डबल वन डबल टू। तो हम ऑटो इसको लॉगिन करवाना चाह रहे हैं तो उसके लिए क्या हमारे पास यूआरएल होना चाहिए और किस तरह से QR Code जो है वो हम बनाएंगे। उसके लिए हमारे पास वेबसाइट है Q R dash code dash generator dot com. यहाँ पे आप देख सकते हैं one nine two dot one dot one dot one जो है ये मेरे लैन का आईपी है और इसके बाद जो है स्लैश लॉगिन, इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद यूज़र इज इक्वल टू जो भी यूज़र होगा वो यूज़र आप यहाँ पे लिखेंगे and password is equal to जो भी पासवर्ड है वो यहाँ पे लिखेंगे, तो ये ऑटो QR Code जो है यहाँ पे जनरेट कर देगा। मैं मोबाइल से भी इसी को स्कैन करूंगा और स्कैन करने के बाद आप लोग देखेंगे कि डायरेक्ट जो है मेरा मोबाइल वो लॉगिन कर देगा। मुझे पेज ओपन करके वहां पे यूज़र नेम पासवर्ड टाइप करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसका जो लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये जो आपके पास ये लाइन है ये भी मैं मेंशन कर दूंगा। वहां पे जस्ट आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड को चेंज करेंगे। यहाँ पे यूज़र नेम मिसाल के तौर पे अगर आपके पास अली है और पासवर्ड उसका अली वन टू है तो हम ये सिर्फ user name is equal to के आगे और एंड से पहले पहले चेंज करेंगे और पासवर्ड के लास्ट जो डिजिट है ये हम चेंज करेंगे तो QR Code जो है ये ऑटो जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे अभी हमारे पास जो यूज़र बना हुआ है वो डबल वन डबल टू है और डबल वन डबल टू है। मैं यहाँ पे इसका पहले से इस, इसका वो जो स्क्रीनशॉट है वो ले चुका हूँ। आप अपने यूज़र को ये इस तरह QR Code बना के सेंड कर सकते हैं, वो इसे स्कैन करेगा अपने मोबाइल से और जो लॉगिन है वो हो जाएगा और स्पेसिफिक टाइम के बाद जो है यूज़र MikroTik में से ऑटो डिलीट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।